सुना चाचा चाचीना अरे भूला हावे के बाद निरहुआ भाईया के जीता हावे के बाद जीलाया जमगड में लाहावे के बाद अरे विखर गाई खोता हाद जब से आउडल चीरई आया वे ना समझ में काहां अरे भूला आवे के बहुत कहली लेकिन सपनों में जगा हावे ले उपगलियाद आवे ले उपगलियाद आवे ले नमस्कार बदलेगा भारत पर एक बार फिर आप सभी का स्वागत है इस वक्त हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मवजूद है एक बेहदी शांदाल लाजवाब भोजपुरी कलाकार गायक कलाकार जिनकी आवाज में जादू है वो जादू कि जब वो गाते हैं तो ऐसा लगता है कि काली घटाएं घिरने वाली है जब वो गाते हैं तो ऐसा लगता है कि अब मेगा बरसने वाले है जब वो गाते हैं तो लगता है कि कहीं दूर बाग में कोयल की कूप की आवाज आ रही है अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने बहुत बढ़ा चला कि इनका परिचे करा दिया लेकिन ऐसा नहीं है जब आप इनकी आवाज को सुनेंगे तो आप भी कायल हो जाएंगे और जो बाते मैंने कही आप भी उससे एड्मिट करेंगे आप भी उससे सिवकार करेंगे इसके साथ ही आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ये गायक कलाकार आजमगर के हैं लोग प्रिये कब हुए, कब चर्चा में आए, कब वाइरल हुए अगर बात करें इसकी तो अभी हाल ही में बीते लोग सभा उपचुनाओं में दिनेश लाल यादो उर्फ निरहुआ के लिए इन्होंने बेजोड गाना गाया था निरहुआ भाईया के जितावे के बाँ उस गाने को गाने के बाद ये वाइरल हो गए और वाइरल भी ऐसे कि जितनी चर्चा दिनेश लाल यादो के चुनाव जीतने की हुई उतनी ही चर्चा सूर्वली पटेल के गाने के हुई तो देर ना करते हुए इनसे बातचीत करेंगे सबसे पहले संचिप्त परिचे लेंगे और उसके बाद सीधा इनकी गायकी पे आएंगे बात करेंगे इनसे गाने गवा करके देखेंगे ताकि आप भी यकीन करें कि जो मैंने इनकी तारीफें की हैं वो बेजा नहीं की हैं वो ऐसे ही नहीं की हैं तो सबसे पहले स्वागत है बहुत बहुत धन्यवास सर और जो दर्सक लोग हमारा वीडियो देख रहे हैं उन लोगों को भी तह दिल से नमस्कार मैंने बड़ा तारीफ कर दिया आपका और उमीद है कि जिस तरह की आपकी गायकी है मैंने सुना है तमाम चैनलों पे आपका इंटर्व्यू और तमाम चीजें उसी के मताबिक होगा मेरा विश्वास कहीं से कम नहीं होगा बहराल एक मैं चाहता हूँ अपना संचिप्त परिचे हमारे दर्षकों को दें ताकि उन्हें पता चले कि निरहुआ के लिए जिसने कमाल कर दिया कमाल का गाना गाया वो कहां का रहने वाला है पढ़ाई लिखाई क्या है माता पिता क्या करते हैं जी सर हमारा नाम सुर्यबली पठेल पड़ेगा और ग्राम बहरी डार नोकापूरा पोस्ट काजिक डिगोनिया खाना जियनपूर और सगडी विधान सबात 345 के अंतरगत में हमारा घर पड़ता है और जिला आजम गड़े सर माता पिता क्या करते हैं सर मेरे पापा जो है तो खेती बारी करते हैं किसान गारा किसान होता है यह यह सर पड़ाई लिखाए कितना के आथा थी सर मतलब परिस्तिती उतना प्चा नहीं थी तो हम आठ नो थक आच्छा सबड़े लेकिन दसमी कैसो कैसो कर के मतलब मारसिट निकाल दी गई तो आप सीधा आपकी गाय की पे आते हैं सुर्वली निरुगा भहिया के जितावे के बाद तो वहीं से शुरुवात हो जाए जी सर अम निरुगा भहिया के लिए वही गाना गाय थे अरे सुना चा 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 चीना अरे भूला हावे के बाद निरुगा भैया के जितावे के बाद जिलाया जमगर में लाहावे के बाद, दीने सलाल यादव के जीता हावे के बाद, जीलाया जमगर में लाहावे के बाद. अगला कड़ी था सर अरे भाईया जे जीती हैं तो पूरा एजी ही लाके देखा बीकास होई जाई हो आक करी है का मजेवन के हूँ ना करी के हूँ निरासी ना हो पाई हो आरूह कल बाटे का मजेवन पूरा हावे के बाद निरहुआ भाईया के जीता हावे के बाद हमने देखा इगाना काफी वायरल हुआ था निरहुआ बैट के वाहँआ जैसे मैं इहां पे वाहँआ कर रहा हूँ ऐसे निरहुआ कर रहे थे काफी खुश लग रहे थे तो निरहुआ ने कहा था कि कुछ ऐसा करने के लिए अपने मन से आपने किया नहीं सर भाया से मुलाकात होई 2019 में भी उनका हम परचार किये थे लेकिन तब साइकल की सवारी थे सर तो मतलब अधिक करके भाया आते थे तो मुबारक पुरू विदान सभा में तो हम मतलब उतना चर्चित नहीं हो पाए लेकिन इस बार मौका मिला तो हम बोले कि अब फिर बाइस में मौका मिला तो काम तमाम कर दिया जी सर अच्छा ये बताइए कि ये सवाल थोड़ा आपकी गायकी से हट करके है जैसे आपने कहा निरवा भाया को जितावे के है इस तरह का गाना गाया आपने तो खाली निरवा भाया ही क्यों धर्मिंदर भाया भी चु अच्छा जी और मन में बस बस चुके हैं कि मतलब हां यह हमारे लिए कुछ करेंगे हमें पूरा उमीद है और उमीद इसलिए है कि निरवा भाब यह हर किसी को बहुत हम देखें बहुत लोगों को फिलम में काम दिये जिनको जो मतलब होने लायक था उतना सयोग किये है तो हमारे एक पच के भाई हैं एक बड़े भाई समझें या गुरु समझें तो हम उन्हीं को मतलब सपोर्ट करें जी सर तो मैं यह देख रहा हूं कि जैसे तमाम आपके इंट्रिविव आ रहे हैं कुछ लोग उसमें लिख रहे हैं निरवा ने धोखा दे दिया कुछ लोग ऐ चाहत है उसी से मालीजे अगर पाईशें पूरी ना कर पाएं तो क्या वही भगवान खराब हो जाएगा नहीं सर वह अमारे लिए दिनिसलाल या दो नहीं रहोगा भी आमारे लिए कुछ करें या ना करें लेकिन मौन में अगर बसा लिया है कि हम जब भी सपोर्ट करेंग चाहत है बहुतर नहीं कि रहीए तो बहुतर नहीं बहुतर लिए हम कोई इसारा नहीं मिला है कि नहीं में रहए नहीं कि फ्युवार अग्र बहुदर जब हो अšक्ति करने के लिए घूजिय kaynaji कोया तन्हां हुन अब माली जी वहां पे मीटिंग हो रही है कि अब रोड का भी कास होगा और किसी के सुख दुख में साथ देंगे तो माली जी में ब्रांच तो ही है जो साखा है तो वहीं पे है न नहीं नहीं आप यह पलटी मारने वाली बात है बहराल अब मैं लड़ता हूं उस मुद्दे पर जिसके लिए हमने आपको यहां पर अबंतृत किया है ठीक है एक कलाकार का आत्मविश्वास उसका जो टैलेंट है हुनर है जो उसकी गायकी है वही उसको आगे लेकर करके जाएगी जमाना क्या करेगा जमाना अगर देखेगा कि हाँ यह चलने वाला है दिरिश्काल य पूरी फूल सव में सव परसंट सर अम जब चरता अब है घर दिनेश्विशतने नहीं मेंनत किया तो दिनेश्विश्य मेंनत किया आपको नहीं पोचा निरहथक았는데 तो क्या वाल कहा लिम्स एक राकार होने के नाथे आपने उनकी मदद किया जी इंसान इंसान की मदद करता है बस बस सर वही बात है ठीक है जी तब अब सुर्वली क्या करेंगे आगे बढ़ेंगे या इंतजार करेंगे नहीं सर इंतजार भी रहेगा और हम अपना कार यह मतलब आगे बढ़ाते रहेंगे तो क्या कर रहें हैं सर इसमें मतलब गानों नग अच्छोड के सुगना पिजडवा के भागलबा और होटे ना सुरतिया उनिकर और भूले ना सुरतिया उनिकर आया थो पहार में अर मीले ना मोत देखा अब ता जहार में मीले ना मोत देखा अब ता जहार में अगला कड़ी है सर अर बिखर गाइल खोता हजब से आवे ना समझ में कहां ले आईली समय या अर बिखर गाइल खोता हजब से उडली ची रही आवे ना समझ में कहां लाईली समय या अनेहिया के ना अबुता और डूबल भावार में अर मीले ना मोत देखा अबुता जहार में क्या आवाज है जो तारीफ मैंने किया था आप भी मुतमाइन होंगे मुझे ऐसा लगता है कि आप भी मुतमाइन होंगे जो भोश्परी को समझते हैं जो इसकी मिठास को इसके हैसास को आत्मसाद करते हैं महसूस करते हैं इस आवाज ने अंदर तक एक वेदना को एक को जगा दिया होगा मेरा ऐसा मानना है यार इतना दर्द किस लिए सूरीबली कहीं दिल तूट तो नहीं गया था सामने वाले तो सुनने वाले तड़प ही गए होगे अब सूरीबली को सूरी के जैसे चमकना है भोजपुरी इंडस्ट्री में और भोजपुरी जो गायकी की दुनिया है उसमें चमकना है जी सर है ना पूरा प्रण कर लिया है जी बिलकुल वाकर ये लड़का दिन रात मेहनत कर रहा अगर मैं बताऊं और मैंने बात किया सूरी रिकॉर्डिंग के बाद वक्त में अगर बता दूँ आपको सच में बता रहा हूँ चार बजने वाला है ये घड़ी देख लिए चार बजने को है और ये लड़का यहां से फिर आजमगर से गोरकपुर जाएगा रिकॉर्डिंग करने तो सोचिए किस हद तक की मेहनत कब से आपने शुरू किया गाना उना कब से शुरू किया जी सर अम गाय की लाइन में उतरे हैं 2018 से कहां से सीख तो आप मुझे बताए घर का सपोर्ट कितना मिलता है घर वाले लोग क्या कहते हैं माता भी दा क्या कहते हैं आपके संगर्ष को देखके कि कभी ने उनका मान ह चलो सुरिबली उठाओ कुदाल फावडा चलो खेत में बहुत हो गया नहीं सर मेरे ममी पापा यही बोलते हैं कि तुम जो कर रहे हो वही अच्छा है जी मतलब वो लोग देखते हैं कि हमारा लड़का लगं से लगा है मतलब में अनत कर रहा है अब कल का दिन मतलब कोई ज लगाए बैठे हैं कि हमारा लड़का आज नहीं तो कॉल कुछ लायक जरूर हो जाएगा दस रुपे कमाने लगेगा परिवार्ट फिल्मों में भी अभिनेता का किरदार अदा करते हैं गानों में भी डांसिंग गयरा करते हैं गाने भी खुदी गाते हैं तो इन में से कौ कि सिंगे कि हम अमिसी को देख करके हम सीखे हैं हम एसा नहीं बोलेंगे कि अपना प्रियस नहीं मानते हैं और उन्हीं लोगों का गौन सूने और उन्हीं मन में कुछ करें हम बsåina कुछ करना चाहते थे और सभी का गाना देखकर आज जितने भी बड़े कलाकार हैं छोटे कलाकार कोई भी हूं हम सभी का गाना सुनते हैं सर ऐसी कोई बात नहीं हुआ है एक ज़रूरी सवाल और निरहुआ के परचार जब उनका चुनाव चल रहा था उसके पहले के सूरिवली और वाइरल होने के बाद के सूरिवली में क्या अंतर आया है अन्तर कुछ नहीं है से फायदा नहीं हुआ नहीं सर फायदा तो नहीं हुआ लेकिन जैसा जूली इससे फरक पढ़ रहे हैं कि मानले जीए आज के दो मैने पहले हम पैसा लगा कर स्टूडियो जी सर इतना फर्क है शराए को उसी चैनल से जी चैनल की बात करें उसी सब चैनल के पैसा देते थे तो अमरा फॉस्टर बनता गाना लांच होता था रिकोर्डिंग होती थी वीडियो पर जाता है तो फर्क है और यही फर्क आपके कैरियर में भी आगे आने वाले समय में यह फर्क आपको दिखाए देगा कि जब एक बड़ा कलाकार अपने से मतलब छोटे उम्र के कलाकार के साथ क्योंकि कलाकार छोटा बड़ा नहीं होता है ना मैंने छोटे उम्र की कलाकार की बात करी है मतलब आप उनसे छोटे हैं तो जब एक बड़ा कलाकार बैठके किसी की तारीफ करे और मतलब आखें बंद पितने को तो यह भी नशीम नहीं होता कितने लोग तो बस खाली मूवी में देखें Niroua भाईह है और यह प्लाने भाईह Ah और हकिकत में तो डर्शन नहीं है तो सब्सक्राइग करें और कबने लोग venom कर रहें और सन्य आप कई गाना आने वाला है और आ रहा है जी एक मेरा सेट सुनक था सक अरे भूला आबे के बहुत कहली लेकिन सपनों में जगावेले उपगलियाद आबेले उपगलियाद आबेले अगला कड़ी था सर अर मिलत रहली उपहिलेत सिना वहा से ले में सठाई हो आ मोहाबत नाम का होला सिखली उनिका से हम जाई हो पटेल सुर्या बली एतना इमोहाबत का हैं रोवावेले उपगलियाद आबेले उपगलियाद आबेले जबरदस्त तो सिर्फ भुषपुरी गाना हिंदी गाना भी गाते हैं जी गाते हैं सर एक से सुमर सुना दें सर आप सुना दें दो लाइन दो यह लाइन से नहीं कि जब तक सांसे चलेगी कि जब तक सांसे चलेगी तुझी को चाहूंगा या अर्मर भी गाया तो भी तुझे करूंगा मैं प्यार मर भी गाया तो भी तुझे करूंगा मैं प्यार बैया चांदार आपने सुना सुर्यवली की आवाज को सुर्यवली अनन्या म्यूजिक के लिए गाना गा रहे हैं बताया कि निर्हुआ जी के साथ बैट करके मेरे गाने के सुनने के बाद इतना फर्क तो आया है कि पहले जिन इस्टूडियोज में मैं जाता था जहां पी मुझे लाइने लगानी परती थी अपने पैसे नहीं देना पड़ता अब वो जो इस्टूडियोज वाले हैं जो म्यूजिक डिरेक्टर वगेरा हैं या जो अपना इल्बम बनाते हैं और सूरीबली से उसमें गाना गवाते हैं मौका देते हैं वो इनके खर्च को भी उठाते हैं अब कुछ पैसे मिलने लगे हैं सूरीबली को और सूरीबली रुके नहीं है ठके नहीं है अपनी मेहनत के बदौलत सूरीबली आगे बढ़ रहे हैं और भविश में जब कभी इनकी निरहुआ जी से मुलाखात होगी या मेरे से भी मुलाखात होती है निरहुआ जी की तो मैं जरूर उनसे इनका जिक्र करूंगा कि एक लड़का आपके चुनाव केंपेनिंग के समय में उसने गाना गाया था और आज भी वो आपको दिवानों के जैसा प्यार करता है उ एगे आने वाला भविश्य है ऐसे गायकों का जो अपनी महनत से अपनी लगन से आगे बढ़ते हैं हम समय समय पर सूरिबली से मिलेंगे और उनके इंटर्व्यूस करेंगे उनके हर एक जो अपकमिंग क्यों प्रजेक्ट होँगे जो गाने होंगे उस पर बात करेंगे, उ हम लगातार इनकी बातों को आप तक पहुचाते रहेंगे क्योंकि एक गायक कलाकार के लिए या किसी भी कलाकार के लिए उसकी जो audience होती है उसके जो दर्शक होते हैं वही उसकी प्राण वाई होते हैं उसके जीवन को आगे बढ़ाने वाले होते हैं तो आप जैसे दर्शक हैं सुधी दर्शक हैं तभी आप जैसे गायक भी हैं जो आपके लिए गाते हैं हमारे शुबकाबनाए सुरिबली पटेल के साथ हैं और उन तमाम शुरुताओं से हम कहेंगे कि ज़्यादा से ज्यादा इनको प्यार दें अगर इनके गाने या इनकी जो कहानी हमने आपको बताने की कोशिश की वो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करिए और जादा से जादा दोस्तों में शेयर करिए ताकि ये गायक जो बहनत कर रहा है ये भी वाइरल हो और काम्यावी के आकास पर पहुंचे हमसे बाचित करने के कर दो हमसे जादा से कि भी सब्सक्राइब काम्यावी नयादा से कि जुवफश से टूंचे पहुंचे लिवपको से लिए जो जोस्तों।